हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आप अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता देना चाहूँगा, यदि आप HSSC के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए अच्छी बात यह कि अब लॉकडाउन जैसे ही खुल जाएगा उसके बाद में आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं। तो HSSC का कॉमन बैच अपने ऐप पर उपलब्ध है, आप किसी भी HSSC के एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं घर बैठकर मात्र चार सौ रुपये में। इसके अंदर आपको वीडियो भी मिलेगी, बुक ई बुक भी मिलेगी, मॉक टेस्ट भी मिलेंगे। रिकॉर्डेड कोर्स है, ढाई सौ से ज़्यादा वीडियो इसके अंदर डली हुई है, तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो दोस्तों, HSSC की भर्ती के बारे में एक नोटिस आया है और किस भर्ती के बारे में नोटिस आया है तो वो मैं आपको बताना चाहूँगा। तो चीफ सेक्रेटरी ऑफ हरियाणा ने ये नोटिस जारी किया गया है। एडवर्टाइजमेंट है दस स्लैश दो हज़ार उन्नीस, ठीक है। और जूनियर इंजीनियर सिविल के पदों पे भर्ती निकली थी दोस्तों, भर्ती पूरी हो चुकी है। फाइनल रिजल्ट के बाद इनको ज्वाइनिंग दे दी गई है। और दोस्तों यहाँ पे वेटिंग क्या है, वेटिंग लिस्ट जो बच्चे थे वे बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं कि वेटिंग लिस्ट लगेगी या नहीं लगेगी, लगेगी तो कब लगेगी। और इनकी जो वेटिंग है वो अभी वैलिडिटी होती है वो एक्सपायर होने वाली है दोस्तों। देखिए इनकी आज न्यूज़पेपर में न्यूज़ भी आई है, यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं। तो इसकी जो वेटिंग है वो लास्ट डेट है सात जून, यानी कि सात जून तक इसकी वेटिंग क्लियर हो जाती है तो हो जाती है, अदरवाइज इसकी जो वैलिडिटी है, जो टाइम पीरियड होता है एक वेटिंग का एक साल का, वो ख़त्म हो जाएगा। यदि सरकार इसको चाहेगी तो इसकी वैलिडिटी को बढ़ा पाएगी, लेकिन दोस्तों अब तक पूरे एक साल में इन्होंने किसी भी वेटिंग को क्लियर नहीं किया है। तो इसके अंदर दोस्तों दो सौ बयासी लोग हैं जो वेटिंग लिस्ट में बैठे हैं। इसके लिए बच्चे लगातार प्रयास कर रहे हैं कि इस भर्ती की वेटिंग लिस्ट को दूर कराया जाए या क्लियर कराया जाए। और दोस्तों जो इस भर्ती वाले लोग हैं वो कल सीएम हाउस चंडीगढ़ में जा रहे हैं सीएम से मिलने के लिए, क्योंकि जो HSSC है, HSSC ने अपनी तरफ से कार्रवाई क्या है पूरी कर रखी है। बस सीएम हाउस से और जो चीफ सेक्रेटरी ऑफ हरियाणा है वहाँ से इसका ऑर्डर पास होना बाकी है। यदि वहाँ से ऑर्डर पास हो जाते हैं तो जो वेटिंग लिस्ट है वो क्लियर हो जाएगी। तो बच्चे इसीलिए दोस्तों जा रहे हैं सीएम हाउस। इसका जो बच्चे कल वहाँ पे जाने वाले हैं उनका टेलीग्राम व्हाट्सअप ग्रुप है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, तो आप भी ज्वाइन कर सकते हैं उस ग्रुप को और सारी अपडेट वहाँ से आप ले सकते हैं। और दोस्तों आज ही जैसे ही न्यूज़पेपर में न्यूज़ आई तो यहाँ पे चीफ सेक्रेटरी ऑफ हरियाणा ने नोटिस भेज दिया है सभी डिपार्टमेंट को कि दस स्लैश दो हज़ार उन्नीस जो एडवर्टाइजमेंट है इसके अंदर जो जूनियर इंजीनियर सिविल की भर्ती थी जो उसकी वेटिंग है, इस भर्ती में क्या है, बच्चे बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने ज्वाइनिंग नहीं की या कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने रिजाइन दे दिया, तो वहाँ पे कितनी सीट खाली है वो ब्यौरा हमें दिया जाए ताकि हम इस भर्ती की जो वेटिंग लिस्ट है उसको क्लियर कर सकें या आगे के प्रोसेस के ऊपर काम कर सकें। दोस्तों यहाँ पे 25 मई तक की इन्होंने टाइम बॉन्डिंग दी है कि सभी डिपार्टमेंट को 25 मई तक मुझे अपडेट देनी है और उसके बाद में हम इस भर्ती का जो अगला प्रोसेस है, अगला पड़ाव है वेटिंग को क्लियर करने का, उसके ऊपर काम करेंगे। तो दोस्तों यहाँ यहाँ पे आप देख सकते हैं बच्चे जब चीखते हैं, बोलते हैं, कुछ एक्शन लेते हैं, तब जाके दोस्तों यहाँ पे हरियाणा सरकार HSSC कुछ सुनवाई करती है, जो सरकार को अपने आप सही समय पर करते रहना चाहिए। वो बच्चों को धरने दे के, प्रदर्शन करके, या बार बार चीख के, या बार बार अखबारों में निकलवा के, या बार बार किसी नेता के विपक्ष के चक्कर काट के काम करवाने पड़ रहे हैं। दोस्तों कहीं ना कहीं ये दिक्कत है। और दोस्तों सिचुएशन जैसे भी आपके सामने है, आपकी जो भी राय है आप कमेंट के बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वैसे यहाँ पे अच्छा इशारा है कि वेटिंग लिस्ट क्लियर होने के अब ज़्यादा चांसेज हैं, अब रिपोर्ट मांग ली गई है। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।